बहुत appreciate किया और आप सब बच्चों ने individual भी message करें और आप लोगोंने बहुत videos, lecture को बहुत appreciate किया इसलिए एक और वीडियो आप लोग के लिए में बना रहा हूं चैप्टर नमर 15 की चैप्टर नमर 15 बच्चों इसमें concept बहुत important है तो concept गौर्ड से इसका सुनना ताके आपको इसकी exercises के जो important questions हैं फिर मैं आपको बताँगो कौन-कौन से questions पेपर में आते हैं और कैसे आते हैं introduction पर थोड़ा ता तबज्ज़ा देख, देखें बच्चो यहाँ पर मैंने board पर लिक्का हुआ है, technometry ratio ठीके इसमें कोई definition इसकी नहीं आती, लेकिन फिर भी आपको मालूम होना चाहिए technometry, अगर मैं इसको classified करूँ technometry को, तो try का मतलब होता है 3, go-no का मतलब होता है angles, matry का मतलब होता है measurement, ठीके, मतलब 3 angles measurement, और ratio का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ आपको relation between two quantities of the same kind, लेकिन यहाँ पे दो quantities triangle की sides की quantity का हम बोलेंगे, यानि triangle के component उसकी sides, तो हमने का side relation, ratio बनेगा side के relation से, और side का relation कैसे बनेगा, दो sides को आपस में divide करके, ठीके, sides को क्या करके बच्चों, divide करके, ठीके, तो हम sides को divide करेंगे, तो क्या बनेगा, relation बनेगा, ठीके, ठीके, और हर relation का इस universe में एक नाम होता है, एक particular name होता है, तो relation का क्या नाम होगा, वो अपने दिमाग में बिठा लेना, और इस पूरे chapter में, उसी relation से ही, सारे questions solve होते हैं, ठीके, देखो बच्चों, यहाँ पर मैंने triangles बनाएं, एक, दो, तीन, पूरी technometry ratio जो है बच्चों, वो right angle triangle में बेस करती है, ठीके, राइट angle triangle ऐसा रखा हो, ऐसे रखा हो, या पर यह यूँ, कट, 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 ऐसे रखा हो, ठीके, इस triangle को, मैंने नाम दे दिया, जैसे, A, B, C, ठीके, P, Q, R, ठीके, X, Y, Z, यह triangle को मैंने नाम दे दिया, ठीके, बच्चों, यह जो right angle है, इस right angle के opposite जो side होती है, right angle triangle की हासियत, उसकी property यह हर side का एक particular name है, उस name को दिमाग में बिटाएं, right angle के सामने और triangle की सबसे बड़ी side को hypotenuse side कहा जाता है, ठीके, इसका मतलब यह right angle है, तो इसके सामने opposite to the 90 degree और triangle की सबसे बड़ी side, क्या का मैंने opposite to 90 यह बच्चो 90 है opposite to 90 डिग्री और triangle की सबसे बड़ी site को hypotenuse का जाता है इसका मतलब hypotenuse की जगा change नहीं होती ठीक है आपको सिर्फ पैचानना होता है recognize करना होता है base को और base को कैसे पैचानते हो angle से पैचानते हो अगर बच्चो angle आपके पास given है तो आप base पैचान लेते हैं मिसाल के तोर पर आपको angle B दिखाया जा रहा है तो angle B कोई orally तो नहीं दिखाएगा कोई ना कोई उसका निशान होगा कोई symbol होगा उस symbol से आपको angle B दिखाया जाएगा और वो symbol वो निशान क्या है बच्चो एक यह symbol है मतलब alpha दूसा यह तीसरा यह चौथा यह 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 सारे letters इन सारे letters को use किया जाता है unknown angles के लिए मतलब angle हमें नहीं पता लेकिन आपको एक angle indicate किया जा रहा है तो मैंने यह ठीटा बना दिया इसका मतलब आपको angle B दिखाया जा रहा है तो जिस angle की नजर से बच्चो देखते हैं वो side पूरी side यह पूरी side side BC इसे हम बोलेंगे base ठीक है अब मिसाल के तौरपर यहां पर अब angle मैं यहां नहीं बना रहा है आपको यहां angle दिखा रहा हूं इस जगह पर ठीक है तो मैं बात को repeat करता हूं कि जो angle आपको दिखाया जाएगा जिस angle की बच्चो नजर से देखोगे वो पूरी side मतलब PR यह पूरी side आपकी base side होगी तो इस side को हमने base कह दिया ठीक है same as it is here अगर मैं आपको यह वाला angle दिखाता हूं z angle यह वाला यहां पर मैंने ठीटा बना दिए इसका मतलब मैं आपको angle z दिखा रहा हूं यह वाला ठीक है तो इस पूरी side को x z तक इस पूरी side को हम बोलेंगे base तो बच्चो जो side बच जाएगी उसको क्या बोलेंगे आप सब को मालू है जो side बच जाएगी उसको बोलेंग इसका मतलब यह भी perpendicular इसका मतलब यह भी perpendicular ठीक है so what does it mean इसका मतलब यह हुआ कि आप सब को base पैचाननी है hypothesis अपनी जगह पे रहती है hypothesis अपनी जगह चेंच नहीं करती लेकिन base पैचानेंगे जो angle given होगा जिस angle की नदर से आप देखोगे वो side आपकी base side होगी और जो side बच जाएगी वो perpendicular होगी ठीक है अब ratios कैसे बनाएंगे जैसे मैंने बताया आपको ratios बनाएंगे side के relations से जो बच अगर मैं side AC को बच्चो side AC को अगर side AB से divide करता हूँ तो मुझे बताओ इन दोनों side का नाम क्या है side AC का नाम है perpendicular और side AB का नाम है hypertenious ठीक है तो दो side को मैंने divide करा है तो क्या बनाएंगे बच्चो relation और इस universe में हर relation का एक खास नाम होता है तो हम इस relation को भी एक नाम दे देते ह साइन ठीक है और किस एंगल से देखा है ठीटा तो इसके साथ ठीटा लगा दिया मतलब perpendicular upon hypotenuse इस relation का नाम साइन है ठीक है दूसरा यह देखो मिसाल के तोर पर अगर मैं इस side को यह वाली side side BC इसको divide करता हूँ किसे side AB से तो मुझे बताओ side BC का नाम क्या है बेस और side AB का ना hypotenuse तो जब base upon hypotenuse को divide करेंगे तो इस relation का नाम क्या होगा cos इस relation को cos बोलेंगे जब भी base upon hypotenuse तो इसको आप क्या बोलेंगे cos ठीक है जी तीसरा अब यह side देखो perpendicular और यह side देखो base perpendicular side AC ठीक है और base side BC अब मुझे फिर से बताओ side AC किसे represent कर रहा है perpendicular को ठीक है जब किसी triangle में perpendicular और base perpendicular और base को divide करेंगे तो इस relation का नाम होगा 10 theta तो sign का ratio क्या होता है perpendicular upon hypotenuse cos का ratio base upon hypotenuse 10 का perpendicular upon base कुछ बच्चे यह सोच रहा होंगे तो क्या हम ऐसे ही divide कर सकते हैं एक triangle की sites को मतलब triangle की sites को 6 तरीकों से divided क्या सकता है तीन यह हैं अब इसे को आप inverse कर दो मतलब hypotenuse upon perpendicular नीचे तो यह मैंने क्या कर आए यह मैंने इस ratio को पलट दिया है this is the converse ठीक है लेकिन यह किसका converse साइन का उलट का नाम है कॉसेक ठीक है same as it is here अदलब sign का converse कॉसेक इसी तरीके से अब hypotenuse को उपर और base को नीचे कर दूँ मैं कॉट ठीक है इसका मतलब 10 का converse से कॉट सिर्फ आपको sign cos 10 अगर याद होगा तो यह खुद बखुद बन जाएगा क्योंकि उसी ratio को आप क्या कर दोगे inverse कर दोगे उसी ratio को उसी relation को ठीक है तो अब सबके जहन में यह आता है कि sign को कैसे याद करें कि sign बराबर होगा perpendicular upon hypotenuse के cos बराबर होगा base upon hypotenuse के 10 बराबर होगा perpendicular upon base के तो सबके जहन में यह आता है सबसे पहले कि इसको दिमाग में कैसे बिठाएं तो कुछ बच्चे इसको अपने sentence से बनाते हैं टीचर अकसर बेशतर यह sentence बच्चों को सिखाते हैं some people have curly brown hair till painted black some people say मतलब s people p or have का edge तो s is equal to p upon edge और curly brown hair c is equal to b upon edge और till painted black means t is equal to p upon b ठीके जी अब अपनी मर्जी के भी आप जुम्ले बना सकते हैं जैसे के देखो अब तीनों रेशियो को आप अपनी जुम्लों में भी इस तरीके से सेव कर सकते हैं जैसे के पी बी पी तो थोड़ा वजाया हो जाता है लेकिन फिर भी इसको याद कर सकते हैं जैसे के पि प्यारा भाई प्यारा कैसे याद कर सकते हूं प्यारा भाई प्यारा और इसके नीचे लिएखो it एच और भी तो इसको यूँ पफिल्यते हैं प्यारा खैजक स्याई हाए भा भी तो बच्यों को याद हो रिज़ाए का प्यारा भाए प्यारा मतालब भी निवाग में है निवा बार भी मत receiver और फार्ग सेड़ी तरही से लैसे निवास प्यारख को ऐ ठीक है पहले साइन को स्टैन के रिशो को अपने दिमाग में बिठाएं फिर इसकी अगली वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टन कोशन आपको मैं करवाओंगा और उसके लिए आपको इसमें बताना हुगा कि यह समझ में आया या नहीं आया तब तक के लिए अल्ला आप